Hello friends, good evening and good evening to all of you. Friends, welcome to PKM special classes. PKM special classes में स्वागत है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं Current Affair के 50 मोस्ट सिलेक्टेड क्वेश्चन जो कि आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। आज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य इंडिया सूचकांक 2020-21 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं। तो पहला कथन है, इस सूचकांक में केरल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, और सेकंड कथन दिया हुआ है कि इस सूचकांक में अंतिम स्थान पर बिहार रहा। यानी नीति आयोग द्वारा सतत विकास लक्ष्य इंडेक्स जारी किया गया, उसमें पहले स्थान पर केरल रहा और लास्ट पोजीशन पे कौन सा राज्य रहा? लास्ट पोजीशन पर रहा बिहार। तो इसके दोनों कथन सत्य हैं, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात आई नीति आयोग की, तो नीति आयोग के बारे में शॉर्ट व्यू देख लेते हैं। फ्रेंड्स जानते हैं कि योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग को लागू किया गया और नीति आयोग की स्थापना जो है 1 जनवरी 2015 को की गई। और नीति आयोग जो है एक गैर संवैधानिक निकाय है, यानी नीति आयोग जो है संवैधानिक निकाय नहीं है, यह एक गैर संवैधानिक निकाय है। और नीति एन आई टी आई यानी नीति, नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? नीति का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. और नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है वह प्रधानमंत्री होता है। तो यानी नीति आयोग के जो पहले अध्यक्ष हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। और नीति आयोग के उपाध्यक्ष की बात करें, नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? उनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री करते हैं। और नीति आयोग के जो प्रथम उपाध्यक्ष थे वो अरविंद पनगढ़िया थे। और नीति आयोग के जो प्रथम सीईओ कौन थे? वो सिंधु, सिंधु श्री खुल्लर थे। और वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में जो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं वो नरेंद्र मोदी हैं। और उपाध्यक्ष की बात करें तो डॉक्टर राजीव कुमार हैं। और सीईओ यानी chief executive officer, CEO chief executive officer वर्तमान में कौन है? वर्तमान में है श्री अमिताभ कांत। चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहा रायमोना फॉरेस्ट रिजर्व का संबंध किस राज्य से है? यानी रायमोना फॉरेस्ट रिजर्व का संबंध किस राज्य से है, यह काफ़ी चर्चे में रहा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, असम में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में पहचाने गए कोरोना के वेरिएंट्स का नामकरण किया है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है डेल्टा और कप्पा, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, नेक्स्ट है, जून 2021 में किस देश ने ओपन स्काई संधि से हटने का निर्णय ले लिया है? तो यह ले लिया है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी रूस।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Abdullah Shahid. Next question है, भारत सरकार ने राष्ट्रीय पोषण अभियान के लिए किस संस्था के साथ 200 मिलियन डॉलर का ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, World Bank के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश ने, निम्न में से किस देश ने bird flu H ten N three strain से संक्रमित पहले व्यक्ति का मामला सामने आया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चीन। यहाँ पे बर्ड फ्लू का H ten N three strain जो कि संक्रमित होने का पहला मामला कहाँ देखा गया? चाइना में देखा गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, 12 से 13 जून को सैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता किस देश ने की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्रिटेन ने। यानी जो सैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन हुआ, इसका, इसकी, इसका जो आयोजन किया गया, इसकी अध्यक्षता किस देश ने की? या ब्रिटेन ने की। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश ने रामायण तथा महाभारत को बच्चों के पाठ्यक्रम में शामिल किया है, उस देश का नाम बताइए। तो वह देश है सऊदी अरब, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी सऊदी अरब में अब रामायण तथा महाभारत को बच्चों के पाठ्यक्रम में शामिल कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा बच्चों को कंप्यूटर सिखाने के लिए लैब ऑन व्हील्स कार्यक्रम की शुरुआत की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली, यानी दिल्ली में लैब ऑन व्हील्स कार्यक्रम की शुरुआत की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी यानी नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? यह बनाए गए हैं सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम बनाए गए हैं, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक believe what life and cricket taught me इसकी, किसकी आत्मकथा है? तो यह है सुरेश रैना की, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, बार्सिलोना ओपन 2021 टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किसने जीता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Rafael Nadal ने। यानी बार्सिलोना ओपन 2021 टेनिस टूर्नामेंट का खिताब किसने जीत लिया है? राफेल नडाल ने जीत लिया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, अप्रैल 2021 में किस देश की नौसेना ने हिंद महासागर में फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन का आयोजन किया है? यानी किस देश ने फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन का आयोजन किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अमेरिका ने। अमेरिका ने फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन का आयोजन किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दो हरित ऊर्जा कुशल शहर बनने वाला, बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी बिहार। यानी बिहार जो है दो हरित ऊर्जा कुशल शहर बनाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने लगातार 22 वनडे में जीत दर्ज कर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया ने। यानी ऑस्ट्रेलिया की महिला जो क्रिकेट टीम है उसने लगातार 22 वनडे मैच जीतकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस बैंक को इंडियाज बेस्ट इंटरनेशनल बैंक 2021 का अवार्ड दिया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, DBS bank को, यानी development bank of Singapore. DBS bank का जो फुल फॉर्म है डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर है। यानी डीबीएस बैंक को इंडियाज बेस्ट इंटरनेशनल बैंक 2021 का अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है एसेज अवार्ड 2021 में किसे sports woman of the decade award से सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, MC Mary Kom. Next question है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2021 की थीम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, information as a public good. यानी विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की थीम 2021 में क्या रखी गई है? Information as a public good. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने भारत को हाल ही में किस देश ने भारत को पी एट आई पेट्रोल विमान की बिक्री के लिए मंजूरी दे दी है? तो वह दिया है अमेरिका देश ने। यानी 20 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यानी भारत को पी एट आई पेट्रोल विमान की बिक्री के लिए मंजूरी किस देश ने दी है? तो यह अमेरिका देश ने दी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व का प्रथम देश कौन बना है जिसने सड़कों पर कम गति वाली ड्राइवरलेस कारों को चलाने की अनुमति दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ब्रिटेन ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, क्लैप स्वच्छता अभियान हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो यह प्रारंभ किया गया आंध्र प्रदेश में, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, पत्रकारों को स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने गोप बंधु संबंधिका स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है? तो वह शुरू की है ओडिशा राज्य सरकार ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, हाल ही में इंडियन चैम्बर कॉमर्स यानी आईसीसी द्वारा किस भारतीय संस्था को ग्रीन ऊर्जा अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इरडा के द्वारा।
यानी ग्रीन ऊर्जा अवार्ड किसे दिया गया है? इरिडा को दिया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है दोस्त फॉर लाइफ ऐप हाल ही में किसके द्वारा जारी किया गया? तो यह सीबीएसई के द्वारा जारी किया गया, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी central board of secondary education के द्वारा दोस्त फॉर लाइफ ऐप को हाल ही में जारी किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मई 2021 में किस भारतीय मूल की लेखिका को पंद्रहवां शेख जायद बुक पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, doctor Tahira Qutubuddin को। यानी जो पंद्रहवां शेख जायद पुरस्कार है वह किसको दिया गया है? या डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन को दिया गया है, यानी राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, नेक्स्ट है डीआरडीओ द्वारा डीआरडीओ द्वारा निर्मित मोटर बाइक एंबुलेंस सेवा को सीआरपीएफ को सौंपा गया, उसका नाम क्या है? यानी डीआरडीओ ने सीआरपीएफ को एक एंबुलेंस मोटर बाइक सौंपी है, तो उसका नाम क्या है? रक्षिता। यानी डीआरडीओ ने रक्षिता नामक एंबुलेंस बाइक जो है सीआरपीएफ को सौंपी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है अंटार्कटिका के लिए भारत का चालीसवां, अंटार्कटिका के लिए भारत का चालीसवां, अंटार्कटिका के लिए भारत का चालीसवां वैज्ञानिक अभियान किस तट से रवाना किया गया है? तो यह किया गया है मार्मा गोवा तट से, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, 23 जनवरी 2021 को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की कौन सी जयंती मनाई गई? तो यह मनाई गई है 125वीं जयंती। फ्रेंड्स, 23 जनवरी को जो दिवस मनाने की घोषणा की गई है, ये पराक्रम दिवस मनाने की घोषणा की गई। 23 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाएगा? अब पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है राज्य को कुपोषण से मुक्त करने के लिए किस राज्य सरकार ने समर अभियान की शुरुआत की है? तो यह की है झारखंड सरकार ने, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, नेक्स्ट है मार्च 2022 में जीरो जारी है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? यानी 2021 में जो है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जारी की गई है, इसमें कौन सा कथन सही नहीं है, इसमें से पिक आउट करना है। तो पहला है, पहले स्थान पर फिनलैंड प्राप्त हुआ है, यानी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में जो टॉप कंट्री रही है वह फिनलैंड रही है, तो सही है। और भारत में, भारत को जो स्थान मिला है एक सौ उनतालीसवां स्थान मिला है। और 2020 में जो भारत को एक सौ चौवालीसवां स्थान मिला था, यानी यहाँ पे तीनों कथन बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी सही हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, आईपीएल 2021 की प्रायोजक कंपनी कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी वीवो। 2021 में आईपीएल का, आईपीएल की जो प्रायोजक कंपनी बनी है वो कौन बनी है? वीवो बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 में हुए विधानसभा चुनाव में निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो केरल के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? पिनराई विजयन बने हैं। पुडुचेरी के मुख्यमंत्री एन रंगास्वामी बने हैं। असम के मुख्यमंत्री रांग है और तमिलनाडु के मुख्यमंत्री जो कि एम के स्टालिन बने, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, नेक्स्ट है, असम के प्रसिद्ध लाल चावल के निर्यात की पहली खेप किस देश को भेजी गई है? तो असम, असम का जो प्रसिद्ध लाल चावल है उसका निर्यात किया गया, सबसे पहले किस देश को निर्यात किया गया? यह किया गया अमेरिका को, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तराखंड के किस शहर में ग्लेशियर टूटने की घटना के कारण सौ से अधिक लोग लापता हो गए तथा भारी मात्रा में क्षति हुई? उत्तराखंड के उस शहर का नाम बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Chamoli. Uttarakhand के चमोली शहर में एक ग्लेशियर टूटने के कारण सौ से अधिक लोग लापता हो गए तथा भारी मात्रा में क्षति हुई। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, एफ ए ओ द्वारा जारी 2020 सिटी ऑफ द वर्ल्ड के रूप में किसे मान्यता दी गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हैदराबाद को। यानी 2020 का city of the world award किसे दिया गया? हैदराबाद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एगोंजी ओकोंजो इवेला जो कि डब्ल्यू टी ओ के डब्ल्यू टी ओ के नए प्रमुख के रूप में चुना गया है, उनका संबंध किस देश से है? उनका संबंध है नाइजीरिया से, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, फरवरी 2021 में किस संस्था द्वारा जारी ह्यूमन इन पीस पॉलिसी 2021 का अनावरण किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसरो के द्वारा। यानी इसरो के द्वारा ह्यूमन इन स्पेस पॉलिसी 2021 का अनावरण किया गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, हाल ही में कौन सा देश 10 लाख का नोट जारी करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? तो फ्रेंड्स यह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वेनेजुएला। यानी वेनेजुएला जो है एकमात्र ऐसा देश बन गया है जिसने 10 लाख रुपए का नोट जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष हाल ही में कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Thomas Bach बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के मरीजों की, कोविड नाइन्टीन के मरीजों की अनुपस्थिति के बाद देश का पहला कोविड मुक्त केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Andaman Nicobar द्वीप समूह। यानी कोविड नाइन्टीन मरीजों की अनुपस्थिति के बाद देश का पहला कोविड नाइन्टीन मुक्त केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? तो अंडमान निकोबार बन गया है, यानी अंडमान निकोबार द्वीप समूह। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हाल ही में, हाल ही में पहला अफ्रीकी देश कौन बना है जिसके साथ भारत ने व्यापक आर्थिक सहयोग और भागीदारी समझौता किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मॉरिशस ने। यानी मॉरिशस और भारत के बीच एक समझौता हुआ है। कौन सा समझौता? व्यापक आर्थिक सहयोग और भागीदारी समझौता हुआ है। ऐसे भी पूछ सकता है, व्यापक आर्थिक सहयोग और भागीदारी समझौता किन दो देशों के बीच हुआ है? तो भारत और मॉरिशस के बीच हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हाल ही में, हाल ही में किस देश की अध्यक्षता में बिम्स्टेक सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों की सत्रहवीं बैठक वर्चुअल माध्यम से संपन्न हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, श्रीलंका में। यानी बिम्स्टेक सदस्य, बिम्स्टेक के जो देश सदस्य हैं उनके विदेश मंत्रियों की जो सत्रहवीं बैठक संपन्न हुई है, कहाँ संपन्न हुई है? श्रीलंका में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा आभासी रूप से ई शांता का उद्घाटन किया गया है? तो ई शांता का उद्घाटन जो है किस मंत्रालय के द्वारा किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के द्वारा। यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जो कि किस राज्य के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन को कलिंग रत्न पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? यानी 2021 का कलिंग रत्न पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो यह पुरस्कार प्रदान किया गया है विश्वभूषण हरिचंदन को। यह कहाँ के राज्यपाल हैं? यह राज्यपाल हैं आंध्र प्रदेश के। यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, देश के चौबीसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Sushil Chandra को। यानी सुशील चंद्रा जो है देश के चौबीसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री खरपतवार पार्क भारत के किस राज्य ने बनाने की योजना शुरू की है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तमिलनाडु ने। यानी तमिलनाडु में समुद्री खरपतवार पार्क बनाया जाएगा। तो ऐसे भी पूछ सकता है, समुद्री खरपतवार पार्क कहाँ बनाया जाएगा? या तमिलनाडु राज्य में बनाया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, 2021 और 22 के किस उपकर की घोषणा की गई है? तो एक की गई है कृषि बुनियादी अवसंरचना व विकास उपकर के लिए, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फ्रेंड्स, आज का लास्ट क्वेश्चन है, विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट राइट आंसर हो जाएगा option number B, Mark Selby. यानी मार्क सेल्बी ने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीत लिया है। तो फ्रेंड्स, हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन को कवर किया है। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.